चैप्टर इलेवन है, एक नया अध्याय है। हम्म, तो इसमें है क्या? इस नए अध्याय में हम लोग पढ़ेंगे त्रिभुज। यहाँ पे दिख रहा है ना, इन्हीं सब के बारे में हमें पढ़ना है। ये पढ़ना है, ये पढ़ना है। आप लोग इनके नाम बताओ जल्दी से, पहले फटाफट इनके नाम बताइए। जिनको नहीं आ रहा है वो नो लिख के कमेंट करें, एन ओ नो। बता लेंगे सभी? हम्म, बता लेंगे ना? चलिए ध्यान दीजिएगा। और इसमें कुछ और भी पढ़ना है। हम्म, एक और भी है ये। इन चार खतरनाक आकृतियों के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है, क्लियर? चलिए अब एक एक को लेते हैं। सबसे पहले का नाम क्या है भाई? Rachna Singh, good evening. Sneha, Roshni Kumari, हाँ बताइए। सबसे फर्स्ट का नाम क्या है? त्रिभुज। क्या है भैया सबसे पहले का नाम क्या है? त्रिभुज। त्रिभुज, ट्रायंगल। हम्म, नाम से स्पष्ट है त्रिभुज, यानी तीन भुजाओं से घिरी बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है। कितनी छोटी सी परिभाषा है ना। तीन भुजाओं से घिरी बंद आकृति क्या कहलाती है? त्रिभुज कहलाती है। जैसे तीन भुजा अगर हम ऐसे भी खींच दें और ये बंद ना हो तो ये त्रिभुज नहीं है। क्या ये त्रिभुज है? नहीं है। अगर ये यहाँ तक नहीं पहुंचा, बीच में इसमें सड़क मार्ग खुला है तो ये त्रिभुज नहीं कहा जा सकता। त्रिभुज हमेशा क्या होता है? क्लोज्ड फिगर है, चारों तरफ से बंद होता है, इसमें हवा नहीं घुसनी चाहिए किसी तरफ से। समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ? तो तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। ये हो गया, इसके बारे में हर कोई जानता है, सभी परिचित हैं। तो हम एक एक को पकड़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, फिर दूसरे पे चलेंगे बाद में, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक त्रिभुज है, तो पहले हम त्रिभुज के बारे में ही गहन अध्ययन करेंगे। हम्म, अब है इसमें दूसरा त्रिभुज के भेद, यानी काइंड ऑफ ट्रायंगल। इसमें से कोई बताएगा कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? बताइए, त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? हम्म, त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? ये deled_Maths First Semester वालों के लिए ही क्लास है। कितने प्रकार के होते हैं भाई? अगर सिर्फ ऐसे बोला जाए कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं, तब तो आप लोग तीन नहीं बोल सकते। हम्म, आ, त्रिभुज के अगर हम भेद करें या कि त्रिभुज के काइंड्स करें तो त्रिभुज मुख्यतः तो दो प्रकार के होते हैं। एक तो भुजाओं के आधार पर होते हैं, कोणों के आधार पर होते हैं, है ना। त्रिभुज के भेद अगर कहा जाए तो त्रिभुज दो प्रकार से भेद किया जा सकता है, विभाजित किया जा सकता है। आ, सीधा सीधा अगर सिर्फ इतना ही सवाल रहे कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो आप इन्हें छह प्रकार के भी बोल सकते हैं, ठीक है। तीन भुजाओं के आधार पर और तीन कोणों के आधार पर, समझ में आया ना? हम्म, तीन भुजाओं के आधार पर और तीन कोणों के आधार पर। तो आप लिख लीजिए त्रिभुज के भेद यानी काइंड्स ऑफ ट्रायंगल, हेडिंग लिखिए काइंड्स ऑफ ट्रायंगल। इसमें आ, आप जब लिखेंगे तो पहले इसमें एक हेडलाइन डालेंगे। नंबर एक, भुजाओं के आधार पर, भुजाओं के आधार पर यानी बेस्ड ऑफ साइड्स, ठीक है। कौन कौन से हैं भाई वो भुजाओं के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के हैं? तो सबसे पहला है आपका विषमबाहु त्रिभुज। लिखिए फटाफट, समबाहु ही पहले लिख लो, समबाहु त्रिभुज। इसमें बहुत कुछ पढ़ना ही नहीं है, आप सभी को बहुत ही आराम से इसके बारे में मालूम होगा कि विषमबाहु या समबाहु या समद्विबाहु त्रिभुज कैसे पहचानते हैं। यानी एक ऐसा ट्रायंगल जिसकी ऑल साइड इक्वल होती है, ऑल साइड इक्वल मतलब तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, वो समबाहु कहलाता है। जैसे ये, ये समझ रहे हो, अगर ये भैया पाँच है सेंटीमीटर, चचा ये भी पाँच है सेंटीमीटर, और ये भी क्या है पाँच सेंटीमीटर। एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों साइड आपस में क्या है इक्वल होती हैं, वो समबाहु त्रिभुज कहलाता है। समबाहु त्रिभुज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कमेंट करके बताओ जरा। हम्म, क्या बोलते हैं इसे इंग्लिश में? दूसरा है विषमबाहु, क्या है विषमबाहु त्रिभुज, बताइए। उर्वशी वर्मा प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी जी, बिल्कुल उर्वशी बिल्कुल मिल जाएंगी। त्रिवेंद्र जी नंबर दिया है उस पर कांटेक्ट करिए, आप पढ़ नहीं रहे हो, पिछले दो घंटे से आप सिर्फ एक ही बात लिख रहे हो बस, दो घंटे से। विषमबाहु त्रिभुज देखो भैया, इसका थोड़ा कहानी अलग है, इसकी थोड़ी सी अलग है। वो क्या है, इसकी जो भुजाएं हैं ना वो सब अलग अलग होती हैं, यानी ऐसे कह सकते हो कि जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं असमान होती हैं, जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं असमान होती हैं वो विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। जैसे ऐसे भी कह सकते हैं, हाँ, लेकिन ये समद्विबाहु जैसे बन रहा है तो इसे हम थोड़ा सा और घैंचा पैंचा कर देंगे, रुक जाओ एक मिनट। तीनों भुजाएं अलग अलग होनी चाहिए, ठीक है। इक्वालेटरल ट्रायंगल बता रही हैं आसिता जी, आसिता बहुत अच्छे। हाँ, इक्वालेटरल ट्रायंगल बोलते हैं समबाहु को इंग्लिश में। इसको हम ऐसे खींच सकते हैं, हाँ? ऐसे। ये सभी भुजाएं आपस में क्या होंगी, अलग अलग होंगी। अगर ये सेवन सेंटीमीटर है तो ये फाइव सेंटीमीटर हो सकता है, ये सिक्स सेंटीमीटर हो सकता है, तीनों अलग अलग, ठीक है। अब भैया ये बताओ विषमबाहु त्रिभुज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? विषमबाहु को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ये है समद्विबाहु। क्या है? समद्विबाहु त्रिभुज। मैंने बताया था ना कि भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। स्केलन ट्रायंगल, बहुत अच्छे आसिता जी, वेरी गुड। हाँ, इसको क्या बोलते हैं? विषमबाहु को स्केलन ट्रायंगल बोलते हैं इंग्लिश में, S C A L E N E वगैरह वगैरह। आप लिख लीजिएगा, इतना आप समझदार हैं। वैसे तो सब हिंदी मीडियम वाले हैं, इन्हें सब मालूम है। नहीं, पेपर इंग्लिश में नहीं आएगा, लेकिन बता इसलिए रहे हैं कि क्योंकि कुछ लोग इसमें अलग भाषा वाले भी हैं। समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता भैया, जो अभी मैं बनाया था? एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। क्या होती हैं? टू साइड आपस में इक्वल होती है और तीसरी अलग होती है। हाँ हाँ, समझ में आया ना भाई साहब। चलो, तो स्केलन ट्रायंगल के बाद में आप पढ़ेंगे समद्विबाहु वाला। ये ऐसे, इसकी अगर ये साइड छः सेंटीमीटर है, ये भी छः सेंटीमीटर है, तो ये चार सेंटीमीटर है, मतलब उससे अलग होगी बस। हार्ड मोटिवेशन, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आप खुद ही मोटिवेशन है। वंदना सिंह, ठीक है। हाँ तो भाई ये भी बता दो, समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? हम्म, जैसे समबाहु को इक्वालेटरल ट्रायंगल बोलते हैं, विषमबाहु को स्केलन ट्रायंगल बोलते हैं, उसी तरह से समद्विबाहु को क्या बोलते हैं बताइए। कॉमेडी मौज वाले को नौ बजे खोज रहे थे तो नौ बजे नहीं मिले, ये दस बजे आए। क्या बोलेंगे इंग्लिश में? फट से इसको बना लीजिए, लिख लीजिए, मैं मिटाता हूँ।
आइसोसेलेस ट्रायंगल, बहुत अच्छे उर्वशी, उर्वशी जी बिल्कुल वेरी गुड। आशिता ठीक है, इसे क्या बोलते हैं? Isosceles triangle. इंग्लिश इसकी बड़ी खतरनाक है, हमारा मुंह उतना साइड को घूम नहीं पाता है जितना साइड इंग्लिश बोलने में लगता है ऐसे। चलो ठीक है, तो ये हो गया आपका त्रिभुज के प्रकार भुजाओं के आधार पर, यानी बेस्ड ऑन साइड्स। साइड्स के अकॉर्डिंग ट्रायंगल के थ्री टाइप होते हैं, कौन कौन से? इक्वालिटरल, स्केलन एंड आइसोसेलेस। ठीक है, शिल्पा केसरवानी जी बिल्कुल बहुत अच्छे। अब अगला हेडलाइन लिखिए, ए के बाद में बी नंबर, कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। देखिए जो पढ़ा रहे हैं ना, ऐसे ही इतना ही सब आपके सिलेबस में है, सिर्फ इतना ही है। जो छात्र btc यानी डीएलएड का एग्जाम देने वाले हैं, फर्स्ट सेमेस्टर है, उनको सिर्फ इतना ही पढ़ना है। इससे ज़्यादा पढ़ लेंगे तो अपच नहीं होगी, फायदा करेगा, लेकिन मत पढ़ना फालतू का। चलो, कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। हम्म, कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। अब समझिए, कोणों के आधार पर त्रिभुज के प्रकार कैसे आप अलग अलग करेंगे, बताइए, कोई बताए एनीवन? दिव्या तिवारी, माहिरा पंडित, अन्नू। समकोण, अधिक कोण, न्यून कोण। अच्छा चलिए आगे बढ़ें, ठीक है। आ, मैं इसको मिटा लेता हूँ, एक मिनट, थोड़ा सा रुकना। हम्म, तो इसमें लिख लीजिए आप लोग, कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। देखिए कौन कौन से होते हैं भाई? अधिक कोण, न्यून कोण और और एक कौन होता है? समकोण ना। लिख लीजिए, कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक समकोण त्रिभुज, नंबर एक समकोण त्रिभुज। लिखना पड़ेगा क्या? लिखना पड़ेगा क्या? हम्म, लिख दे रहे हैं भैया, क्या करें, मजबूरी है। समकोण त्रिभुज आपको सिर्फ समझना है बस, हाँ सिर्फ समझना है। समकोण त्रिभुज यानी जिस त्रिभुज का कोई अंतःकोण नब्बे अंश का होता है, जिस त्रिभुज का कोई एक अंतःकोण नब्बे अंश का होगा वो क्या कहलाएगा? समकोण त्रिभुज। याद रहे किसी भी समकोण त्रिभुज में सिर्फ एक का कोण नब्बे अंश का होता है। किसी भी त्रिभुज का एक का कोण नब्बे हो सकता है, एक से अधिक नहीं हो सकता है। अगर एक से अधिक हो गया तो क्या होगा, कोई बताएगा? चांदनी यादव, रोशनी, सुप्रिया, अफनेहा, दिव्या, शिल्पा। भाई केवल लड़कियां ही पढ़ती हैं का? लड़के लोग पढ़ लिखे पास हो गए पहले ही का? हम्म लग तो रहा है सैकड़ों में से सब नब्बे परसेंट गर्ल्स ही, बॉयज तो सब गायब है। समकोण त्रिभुज देखिए रीजन बताता हूँ। दो कोण नब्बे इसलिए नहीं हो सकते हैं, जैसे एक मैन में दो तलवार नहीं रह सकती, समझ रहे हो? हम्म बाकी कुछ ज्यादा नहीं बोलेंगे, नहीं आप लोग कुछ अलग है मतलब निकाल लेते हैं। एक्चुअली त्रिभुज के तीनों जो कोण होते हैं उनका योगफल एक सौ अस्सी होता है, और जब दो कोण एक सौ अस्सी हो जाएंगे तीसरा कहाँ जाएगा? जब दो ही कोण का योगफल एक सौ अस्सी हो जाएगा तो तीसरा कहाँ जाएगा? इसलिए दो ही कोण कभी भी किसी भी त्रिभुज में दो कोण नब्बे का नहीं हो सकते, ठीक है। तो पहले वाले का चित्र आप ऐसे बना सकते हैं, ऐसे, ये नब्बे होगा, ठीक है। परिभाषा लिख लीजिए एक बार फिर से, समकोण त्रिभुज की परिभाषा क्या होती है? एक ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक अंतःकोण नब्बे अंश का हो, एक ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक अंतःकोण नब्बे अंश का हो, वो समकोण त्रिभुज कहलाता है। क्या कहलाता है? समकोण त्रिभुज कहलाता है, ठीक है। भाई देखो बहुत ज़्यादा कमेंट एक ही चीज़ कॉपी पेस्ट ना करो, इन्हें ब्लॉक करिए पाँच मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा परेशान है। कॉपी पेस्ट वालों को ब्लॉक करिए। नंबर चल रहा है, आप उस पर कांटेक्ट करिए इंक्वायरी के लिए, यहाँ पे डंडा ना करिए, हाँ यहाँ पे ना डंडा करो भाई। चलो अगला क्या है? अधिक कोण। समकोण के बाद एक और भी आता है अधिक कोण। जैसे अधिक कोण पढ़े हैं वैसे अधिक कोण त्रिभुज भी है। आ, इसे थोड़ा सुंदर सा बना लीजिए, हम्म, क्योंकि सुंदर लोगों की बात ही अलग होती है। चलिए फिर भी नहीं बना, हम्म, भाई बन जाए यार, काहे बेइज्जती करवा रहा है। चलो अधिक कोण त्रिभुज क्या होता है?
देखिए सीधी सी बात है, अधिक कोण त्रिभुज के बारे में अगर हम बात करें तो जैसे अभी अभी हमने आपको सिर्फ अधिक कोण पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था? अधिक कोण पढ़ाया था ना, उसमें क्या बताया था कि वो कोण जो 91 से लेकर 179 के बीच होता है, यानी 179 तक होता है, वो क्या होता है? अधिक कोण होता है, होता है ना, बताया था ना। लेकिन क्या इसमें भी ऐसा ही होगा क्या? नहीं, इसमें ऐसा होता है <coughs> कि जिस त्रिभुज का कोई एक अंतःकोण 90 से बड़ा हो, मतलब इसमें तीन कोण होते हैं ना, हम्म, तीन कोण होते हैं त्रिभुज में, तो इसमें से कोई एक कोण 90 से बड़ा होना चाहिए। यानी जैसे होता नहीं, वो कुर्सी पे आप लोग बैठे हैं ना, एक चेयर होती है नॉर्मल वाली फाइबर की, उस पे लोग सीधा बैठते हैं। एक चेयर होती है जिस पे लोग टेढ़ होके बैठते हैं, इसे झुक के, हाँ लेट भी जाते हैं। तो इस पे लेटा हुआ होना चाहिए एक प्रकार से, समझ रहे हो ना। अगर सीधा सीधा रहेगा तो फिर 90, तब वो अधिक कोण नहीं होगा। यानी हम सीधे शब्दों में बात करें, इनकी हड्डी रीढ़ की तोड़ के इनको ऐसे लटका दे पीछे को, आ, ऐसे, ये क्या समझ में आया? ये लाइन एकदम सीधी है, ये एकदम सीधी नहीं है, ये ऐसे थोड़ा थोड़ा तिरछी है इसे, हाँ यानी ये 90 से अधिक है। ये क्या है? 90 से अधिक है, लेकिन इसमें थोड़ा बहुत कम अंतर जनाई पड़ रहा होगा आप लोगों को। रुक जाओ थोड़ा सा बताता हूँ, एक मिनट। कोई भी एक कोण तीनों में से 90 से अधिक होना चाहिए, तब वो अधिक कोण त्रिभुज कहलाएगा। ये लो, अब दिखा, अब ये पैर फैला के लेट गए हैं सीधा सीधा। अर्चना देवी, आया कुछ समझ में? अच्छा, किसी के दिमाग में रच्ची भी ना घुसा, बताओ कोई ऐसा है कि जिनको कुछ ना समझ में आया हो, एकदम काला अक्षर भैंस बराबर, कोई है ऐसा? ऐसी महान आत्मा है कोई यहाँ पे? नहीं ना। मुझे उम्मीद है कि हर कोई समझ गया होगा। समकोण त्रिभुज वो होता है जिसमें त्रिभुज के तीनों कोणों में से कोई भी एक कोण 90 का होना चाहिए, कोई भी एक एंगल 90 होना चाहिए, वो समकोण त्रिभुज कहलाता है। इसमें एक चीज और याद रखना है, किसी भी समकोण त्रिभुज में एक से अधिक कोण 90 का नहीं हो सकता है, एक से अधिक कोण 90 का नहीं हो सकता। जैसे हिंदू धर्म में एक हस्बैंड दो वाइफ नहीं रख सकता है और एक वाइफ दो हस्बैंड नहीं रख सकता, मतलब नियम से, बाकी तो लोग कई रखते हैं, वो अलग बात है भाई, इसमें कोई होगा तो बुरा नहीं मानना, अपना अपना शौक, अपना अपना जिंदगी, उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। तो इसमें वही नियम है, हुँ? क्योंकि अगर दो कोण 90 हो जाएंगे तो त्रिभुज का नियम खराब हो जाएगा, इसलिए समकोण त्रिभुज में एक से अधिक कोण नब्बे का नहीं हो सकता। एग्जाम्पल से समझ रहे हो ना आप लोग? देखिए मजा आई ना थोड़ा बहुत। एग्जाम्पल याद रखोगे तो फिर, हाँ एग्जाम्पल याद रखोगे तो भूलेगा नहीं। हाँ जी आप रख सकते हो बिल्कुल। भाई देखो इसके बारे में बात ना करो, ये सब बड़ी खतरनाक चीज़ें हैं। इसमें कुछ लोग बन जाते हैं, कुछ लोग बिगड़ जाते हैं। ये जो लोग जी एफ बी एफ के बारे में बात कर रहे हैं ना, चेहरे से लोग बहुत ही सीधे साधे मासूम से लगते हैं, लेकिन अंदर में उनके ना, आप कभी झांक के देखना बेहोश हो जाओगे, दिल में क्या भरा है। चलो आगे आगे बढ़े। नेक्स्ट, अधिक कोण के बाद न्यून कोण, न्यून कोण त्रिभुज, ये क्या होता है? ये भाई छोटकऊ हैं, छोटे सर हैं ये, बताइए जल्दी से न्यून कोण क्या होता है? नहीं नहीं कहानी है नहीं बताना है, बताइए जल्दी करिए। देखिए न्यून कोण में कैसे, इनके तीनों कोण नब्बे से कम होंगे ना। कोई कह रहा है कि दिल टूटा है कहानी बताइए, भाई अपना दुख दर्द किसी को नहीं बताना चाहिए, लोग मजा लेते हैं, है ना। नहीं अपने तक ही रखे रहो। नहीं वो मेरी बात नहीं है, ये लोग मतलब बोलो थोड़ा सा समझ लेते हैं ढेर सारा। वो हमारे एक मित्र की कहानी थी जो मैं बताने वाला था, लेकिन मुझे पता था कि आप लोग हमारे खोपड़ी फोड़ेंगे, इसलिए नहीं बताने वाला। बताइए न्यून कोण क्या, कैसे? चलिए फटाफट फटाफट आप लोग ट्राई करते रहिए। हम्म, जिस त्रिभुज के तीनों अंतःकोण क्रमशः न्यून कोण हो, मतलब इनके जो तीनों कोण है ना वो सब नब्बे से कम होने चाहिए। सभी क्या होने चाहिए? नब्बे से कम होने चाहिए। देखो पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, हंड्रेड बच्चों में से सब चाहते हैं कि भाई इनको लव स्टोरी बता दो, दिल टूटने वाली, कैसे टूटा था, हाँ कितना टूटा था, टूटने के बाद लटका था, गिर गया था। हाँ वास्तव में अगर आप लोग साइंस पढ़े हैं तो दिल उल कभी टूटता नहीं है। जिसका दिल टूटता है वो जिंदगी से चला जाता है, समझ रहे हो? वो कहने की बात है कि प्यार में दिल टूटा है, हाँ टूटता उठता नहीं है। ये सब हार्मोन्स का खेल होता है, कभी ज़्यादा स्रावित होता है, कभी कम, कभी कोई दूसरा आ गया, कभी कोई दूसरा। ये होता है मुख्य रूप से रीजन साइंस में यही होता है, बाकी टूटता नहीं है, समझ रहे हो ना? आज से अब ये मत कहना कि दिल टूटा है, वास्तव में भगवान ना करे कभी टूटे, नहीं तो टूट जाएगा ना तो फिर बचोगे नहीं।
कुछ लोग तो इतने बड़े सातिर होते हैं, कहते हैं भाई एक ठीक दिल तोड़ा था, दूसरा का फिर तोड़ दिया। तो तुम्हारा दिल है कि कुछ और है जो बार बार टूट रहा है? हाँ, तो ये हो गया न्यून कोण। इसमें के तीनों कोण नब्बे से कम होंगे। क्या होंगे? तीनों नब्बे से कम होंगे। हाँ सुनाएंगे, हेडफोन लगा के सुनना, बड़ी खतरनाक कहानी है, काफी कुछ सिखाने और सीखने वाली है। संडे को सुनाएंगे फिर, संडे को, ठीक है, संडे को सुनाएंगे। अरे मेरी नहीं है यार, मेरे दोस्त की, मेरी नहीं है। हम ऐसी कहानी बनाने मतलब चाहते नहीं बनाना अभी फिलहाल, बताएंगे। चलिए, ये मान लीजिए तीस का है, ये साठ का है, ये पचासी का है, तीनों नब्बे से कम होना चाहिए। ये हो गया ना, इसको लिख लीजिए। तो ये आपने पढ़ लिया, क्या है, खेल खेल में आपने पढ़ लिया। त्रिभुज क्या होता है? तीन भुजाओं से घिरी बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। तीन भुजाओं से घिरी क्लोज्ड फिगर को ट्रायंगल कहते हैं। त्रिभुज मुख्यतः बात करें तो दो कैटेगरी में बांटे जा सकते हैं, पहला कोणों के आधार पर और भुजाओं के आधार पर। ठीक है, कोणों के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, समकोण, न्यून कोण, अधिक कोण। Right angle triangle, acute angle triangle और ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। भुजाओं के आधार पर भी त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन भाई? भुजा के आधार पर, अरे भाई आइसोसेलेस, स्केलन और इक्विलेटरल ना, जिसे बोलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज। अ, कुछ लोग तो बेहोश हो रहे हैं कि सीरियल बदल दिए भाई। पहली बार तो आप पहले समबाहु बताए थे, फिर विषमबाहु बताए थे, फिर समद्विबाहु बताए थे। इनमें सीरियल उरियल से कोनो मतलब नहीं है, आपको तीनों टाइप का लिखना है बस, समझ रहे हो ना? हम्म, जैसे आपको बताना है कि आप कितने भाई हो, आप दो तीन चार पाँच आठ दस बारह जितने भी हो, आपको सबका नाम बता देना है, जरूरी थोड़ी सीरियल से बताओ। इसमें कोई है जो दस बीस भाई है इकट्ठे? हाँ नहीं है। हमारे गांव में नहीं, हमारे ग्राम सभा में एक लोग हैं, वो सत्रह भाई हैं। कितने? वन सेवन सेवनटीन। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे तब तो सब पंचर बना रहे होंगे, नहीं, एक से एक, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई मास्टर है, कोई मतलब काफ़ी अच्छी अच्छी मतलब पोस्ट पर है और काफ़ी मतलब तरक्की की है काफ़ी अच्छी, समझ रहे हैं ना? तो ये डिपेंड करता है आपके काम और सिस्टम पर कि भाई जो सत्रह लड़के पैदा कर सकता है वो सत्रह को मैनेज कर सकता है, अगर तो बड़ी बात है। कुछ लोग दो ये तीन रहते हैं, परेशान रहते हैं, तो ये गार्जियन पे डिपेंड करता है।
हाँ, तो ये सब खत्म हो गया टॉपिक, इतना ही तो था ना। हाँ, हमें ठंडी लग रही है भाई, क्या करें, हमें शर्म वरम नहीं लगती है, हमें लग रही तो हम पहने हैं, और जिनको तकलीफ हो रही वो ना पहने, निकाल दें, हमें क्या जाता है। ये त्रिभुज का हो गया खत्म। इसके बाद है त्रिभुज का क्षेत्रफल। फार्मूला आप लोग लिख लीजिए, इसके बाद हम क्वेश्चन करवाएंगे। सूत्र लिखिए, त्रिभुज का क्षेत्रफल जब समकोण त्रिभुज हो, लिखिए त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र, ऊपर लिखिए त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र, फटाफट लिखिए जल्दी से, इनका काम लगेगा, अभी हम क्वेश्चन करवाएंगे, तो भाई ईमानदारी से पढ़ रहे हो तो लिख लो। हम्म, लिखिए, जब समकोण त्रिभुज हो, पहला जब त्रिभुज समकोण हो, सूत्र अलग अलग होता है, जब समकोण हो तो अलग होगा। तब लिखिए क्षेत्रफल बराबर यानी area equal half base into perpendicular, इसे हम ऐसे कह सकते हैं आधार टू क्या होता भाई, लंब की भुजा, मतलब लंब। ये है समकोण त्रिभुज अगर दिया है तो उसका क्षेत्रफल निकालने का फार्मूला। ठीक है, आगे बढ़ें। देखिए आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं, क्यों, क्या चाहिए बताइए? पानी वानी पिलाया जाए? हम्म, आप सभी फटाफट क्लास को लाइक करिए और जितने भी नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसकी बैटरी लो हो गई है, टिन टिन कर रहा है, मैं बैटरी चेंज कर लेता हूँ। हाँ, तब तक आप लोग फटाफट लाइक कर दीजिए जल्दी से। इसकी बैटरी बदल देता हूँ, नहीं आवाज़ नहीं आएगी अभी, बस आधा मिनट, भागना नहीं कोई। हाँ आया, मैं आया, थोड़ा सा रुक जाना, अभी चल रहा है ये, ए रुक जा, ठीक है, तो थोड़ा सा रुक जाइए, मैं बैटरी चेंज कर देता हूँ। और लिखिए दूसरा, त्रिभुज का क्षेत्रफल जब त्रिभुज की तीन भुजाएं दी गई हों। क्या कौन बोल रहा है ये समझ में नहीं आ रहा, मतलब हिंदी वर्जन भाई, क्या हिंदी इसमें क्या इंग्लिश, मैं तो दोनों बोल रहा हूँ ना।
जिनको हिंदी नहीं समझ में आ रहा उनको कहा तो मैंने लिखी है ना, area equal half base into perpendicular, area equal half base into perpendicular, English में ऐसे ही तो बोलेंगे। दूसरा देखिए, जब त्रिभुज की तीन भुजाएं दी हों, ये पहली कंडीशन है जब त्रिभुज समकोण हो, जब त्रिभुज की तीन भुजाएं दी हों, जब त्रिभुज की तीन भुजाएं दी हों तो इसमें बहुत कुछ भुजाना पड़ता है, ठीक है। वो क्या करना पड़ता है, देखिए, जब त्रिभुज की तीन भुजाएं दी गई हों तब इसमें एक काम करना पड़ता है, पता है, पहले इसका हम परिमाप निकालते हैं, ओके, मतलब अर्ध परिमाप निकालते हैं, और अर्ध परिमाप निकालने के बाद तब हम इसका आगे फार्मूला लगाते हैं। देखिए, माना त्रिभुज की तीन भुजाएं ए बी सी हैं तथा टू एस इसका परिमाप है। लिख लीजिए, माना त्रिभुज की तीन भुजाएं, ये हम ए बी सी मान रहे हैं, आप इनको एक्स वाई जेड भी मान सकते हो, कुछ भी मान सकते हो तीन भुजाएं, क्योंकि हमें फार्मूला बनाना है इसलिए कुछ ना कुछ रखना पड़ेगा, ठीक है। ए बी सी है तथा परिमाप टू एस है, ये यस है, यस फार क्या होता है भाई, एस फार स्लीप, ठीक है, यस है, यस, ओके। अ, समझना, आगे कहानी समझते जाना। ये हो गया। तब लिखिए S equal half A plus B plus C. ये क्या है मालूम है आपको? ये फार्मूला नहीं है, ये अर्ध परिमाप आता है पहले, ये पहले अर्ध परिमाप आता है, फिर क्षेत्रफल बराबर सूत्र अभी लिख रहा हूं अलग, इसको लिख लीजिए फटाफट, लिख लीजिए। इतना लिखने के बाद में हमारे में जगह नहीं इसलिए बगल में लिख रहा हूं, आपके पास जगह मैदान खाली है, नीचे लिख लेना। देखो क्षेत्रफल बराबर, देखिए क्षेत्रफल बराबर, इसमें लगता है कौन सा, वो हीरोइन, क्या बोलते हैं उसे, फार्मूला, हीरोइन फार्मूला पढ़े हो कि नहीं? हाँ, अरे हीरोइन नहीं बोल रहे हैं, समझो। इसमें ऐसे होता है, under root S S minus A into, सब इंटू में रहता है ना, गुड़ा गुड़ा में, एस माइनस बी और एस माइनस सी। ये सूत्र होता है जब तीन भुजाएं दी गई हों, जहां यस का मान ये होता है जो यहाँ पे मिलता है, यानी पहले अर्ध परिमाप निकालते हैं फिर उसको इसमें ला के रखते हैं। तो जब त्रिभुज की तीन भुजाएं दी गई हों तो इन सबको मिला के हम करते हैं।
सबको समझ में आ रही ना मेरी बातें? भाई माहिरा पंडित जी आप क्या करना चाहती हो? हम्म, पता नहीं आप चाहती हो कि चाहते हो, मुझे ये भी तो नहीं पता है, लेकिन कमेंट आपका बड़ा धुआंधार आ रहा है। थोड़ा सब्र बना के रखिए और लोगों को भी मौका दीजिए। चलिए लिख लिए, अगले पे चलें। अभी हम इन पे प्रश्न भी करवाएंगे तो फिर ये ना पूछना कि ये सूत्र कहाँ से आया, पूछना मत। फार्मूले इसलिए अभी करवा दे रहे हैं। अभी जब सवाल करवाएंगे तो फिर हम सूत्र नहीं लिखवाएंगे, याद रखना। इतना देर जब आवाज नहीं आ रही थी तो ये कोनो प्रीतिया को बुला रहा है, कोनो पूजवा बुला रहा है, कोनो कुछ दूसरा कमेंट कर रहा है, मतलब जो मेन प्रॉब्लम है उससे कोई मतलब नहीं है, नहीं इनको कोई मतलब नहीं उससे।
सुप्रिया बोल रही कि हम एक ही जगह खड़े हैं। अच्छा, हम एक ही जगह खड़े हैं, आप लोग तो बात करते करते पता नहीं कहाँ पहुंच गए हो। तो फिर भी आज वैसे भी डिस्टर्ब हो गया, अब आगे नहीं पढ़ाएंगे। आवाज़ आ गई, अच्छी बात है। ये पता नहीं क्या इसमें टेक्निकल बीमारी आ गई थी। आपने क्या पढ़ा? ये पाइथागोरस प्रमेय पढ़ लिया, खूब बात कर रहे थे, मैं सबका कमेंट देख रहा था, अंदर ही अंदर गुस्सा लग रही थी क्योंकि ये कुछ टेक्निकल इशू हो गया था, छोड़ दिया था। ठीक है, ये हो गया। हाँ, तो पाइथागोरस प्रमेय हम आपको बता रहे थे कि भैया वो एक जो समकोण त्रिभुज होता है जिस पे 90 बनता है उसके जस्ट सामने की भुजा कर्ण कहलाती है, बाकी बची हुई भुजाएं बदलती रहती हैं। जिस पर कोण बनता है, यानी इसके मान लो यहाँ एंगल बना तो इसके सामने की भुजा लंब हो जाती है और ये नीचे आधार हो जाती है। अगर ये एंगल यहाँ बनेगा तो ये लंब हो जाएगी, ये आधार हो जाएगी, ओ सॉरी ये आधार हो जाएगी, ये लंब हो जाएगी, बदल जाएगा। ठीक है, समझ में आया ना? तो अगर ऐसी कंडीशन होती है जैसे यहाँ पर दिया गया है, इनके नाम आप कुछ भी लिख सकते हो, तो पाइथागोरस प्रमेय कहता है कि कर्ण का जो होल स्क्वायर होता है वो आधार का स्क्वायर धन लंब के स्क्वायर के योग के बराबर होता है। ठीक है, इसको लिख लीजिए। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखिए, एक और फार्मूला लिखिए, लास्ट है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। अब सूत्र हो गए समबाहु, ए भाई रुक जा, तू ना बोलब तो अब मार भी खा। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ये अलग तरह का होता है, अंडर रूट तीन बटा चार और फिर भुजा का स्क्वायर। ठीक है, भुजा का होल स्क्वायर, ये होता है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र। तो साथियों ये इतने आपके छोटे-छोटे प्रश्नों के लिए फार्मूले हो गए और मुझे लगता है कि इसमें क्वेश्चन करवाने चाहिए। त्रिभुज का क्षेत्रफल के सूत्र के बाद में इसके कुछ क्वेश्चन भी करवाने जरूरी हैं, मुझे लग रहा है आज ही करवा दें का करवा देते हैं। लिखिए, अगर किसी त्रिभुज की तीन भुजाएं दी गई हैं तो आप लोग क्या उनका क्षेत्रफल निकाल लेंगे? बताइए, निकाल लेंगे? लिखिए, एक त्रिभुज की तीन भुजाएं 13 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर हैं। एक त्रिभुज की तीन भुजाएं 13 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्या करिए? त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करिए। बताइए। देखिए बहुत से स्टूडेंट्स सवाल करते हैं कि जब वो फोन या मैसेज करते हैं तो हम उनका रिप्लाई नहीं दे पाते, कोई और करता है, है ना। तो हम आपको बता दें, अगर आप लोग रात 11 से 12 बजे के बीच मैसेज करते हैं व्हाट्सएप पे तो हम उसका रिप्लाई एक घंटा करते हैं, ठीक है। ये चौरानवे पचपन तिरसठ अड़तीस सैंतीस। स्टडी से संबंधित कोई प्रकार का अगर आप व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे रात में 11 से 12 बजे के बीच में तो हम उसको रिप्लाई करते हैं। लेकिन विनम्र निवेदन है कि वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल ना करें, क्योंकि फ़ोन कॉल हम नहीं उठाते हैं। समझ रहे हैं ना आप? ये बात याद रखना। कैमरे की बैटरी लो हो गई है तो आप लोग इस पे जो मैंने बताया अपनी स्टडी से रिलेटेड बातें आप भेज सकते हैं और उसको रिप्लाई मिलेगा जल्दी से जल्दी, ठीक है, क्लास ख़त्म होने के बाद में। क्योंकि मैंने देखा ये प्रॉब्लम बहुत लोगों की थी, आती थी कि हम नहीं रिप्लाई करते हैं। हाँ, तो क्वेश्चन <clears throat> मैंने ये दिया कुछ इस तरह से, ये तेरह सेंटीमीटर है, ये चौदह है, ये पंद्रह है। इनका क्या करना है भाई? इनका क्या करना है? क्षेत्रफल निकालना है। आ, अन्नू शुक्ला का आंसर आ गया, बहुत अच्छे अन्नू जी, वेरी गुड। तो मैं तरीका बता दूं, आप लोग कर लोगे ना? हम्म, तरीका बता दूं, कर लोगे ना? तो सबसे पहले इसको हमें क्या करना है, हमें ये निकालना है, यस यस इक्वल एक बटा दो ए धन बी धन सी। अभी अभी जब फार्मूला लिखवाया था तो आपने देखा था ना? हम्म, देखा था ना? आपको कोई प्रॉब्लम फिर से आ गई क्या? नहीं नहीं ना, सब सही चल रहा है ना अब? ठीक है, तो इसमें सारे मान आप लोग रख दीजिए फटाफट। एक बटा दो, ये तेरह, चौदह और पंद्रह, जोड़ दीजिए सबको। सबको आप जोड़ देंगे तो आप सबको पता है फोर्टी टू आएगा समथिंग। हम्म, फोर्टी टू अपान टू आएगा, बराबर इक्कीस आएगा। यानी हमें जो यस का मान मिला कितना मिला, इक्कीस मिल गया। और फिर फिर क्या करेंगे, फिर वो फार्मूला लगा देंगे क्षेत्रफल वाला। कौन सा? क्षेत्रफल वाला सूत्र लगा देंगे, under root S S minus A S minus B और एस माइनस सी। यस का मान आ गया है ट्वेंटी वन, यहाँ ट्वेंटी वन रखोगे, ए इसको मान लो, बी इसको मान लो, सी उसको मान लो, सारे मान रख के निकाल लेना, एट्टी फोर आएगा। कितना आएगा? एट्टी फोर आएगा। याद रखिए अगर हमें क्षेत्रफल निकालना है तो हम वर्ग इकाई जरूर लिखेंगे। अगर ये सेंटीमीटर में दिया है तो उत्तर वर्ग सेंटीमीटर आएगा, अगर मीटर में है तो वर्ग मीटर, जो भी रहेगा वर्ग में रहेगा, ठीक है, समझ में आया ना? तो आज की क्लास का टाइम ओवर हो रहा है, क्लास यहीं पर बंद होगी। क्लास के बारे में किसी को कुछ जानना है तो बताइए जल्दी से।
जल्दी कमेंट करिए, अगर क्लास के बारे में कुछ जानना है तो बोलिए। नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, उन पर इंक्वायरी कर सकते हैं क्लास के बारे में। हमारे साथी लोग आपके सभी क्लास से संबंधित डाउट्स का समाधान करेंगे। जो लोग काफ़ी परेशान रहते हैं, मैंने उनकी भी समस्या का एक और नया सोल्यूशन खोजा है कि जो लोग चाहते हैं नहीं मुझी से बात करना है तो रात के दस, सॉरी क्लास के बाद यानी 11 से 12 बजे के बीच में अगर आप इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करते हैं तो आपको रिप्लाई हम खुद देंगे, ठीक है, कोई दूसरा नहीं देखेगा, ठीक है। तो आप लोग क्लास से संबंधित कोई प्रकार की जानकारी लेना चाहते हैं तो उस पर पूछ सकते हैं, लेकिन थोड़े शब्दों में। ऐसा नहीं कि लग जाओ भैया आप 12 बजे चैटिंग करते रहो तो हम नहीं कर पाएंगे इतना, सॉरी, ठीक है। चलते हैं फिर, बहुत बहुत धन्यवाद। ये क्लास रोज होती है, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को रात 10 से 11 बजे के बीच होती है, और बाकी अगले 3 दिन रिवीजन होता है। बाकी अगले नेक्स्ट 3 दिन क्या होता है, रिवीजन होता है। अरुण यादव जी बहुत बहुत धन्यवाद। Good night Supriya ji, good night Urvashi ji, good night Reema good night, और Pawan Kumar ji good night, Gautam Patel ji good night, Fiza Khan good night, Preeti creation, Reshma, सभी को गुड नाइट। चलते हैं फिर, बहुत बहुत thank you आप सभी को, दिल से धन्यवाद। कल की क्लास को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा जिससे कि अधिक से अधिक कैंडिडेट जुड़ सकें, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा साथी जुड़ेंगे।